नमस्कार दोस्तों, आज मैं PM Modi की Independence Day की speech देख रहा था, तो एक बहुत ही interesting सी चीज सामने आई, interesting तो क्या कोगा, एक बहुत ही disappointing सी चीज सामने आई, मैं दिखाता हूँ आपको, यह देखो उनकी speech दिखाता हूँ मैं, एक अप्रिल से पाँच अगस तक, income tax returns दाखिर करने वाले नए व्यत्तिक्यत करदाताओं की संख्या, 56 लाथ, पिछले साल उसी अवदी में, यह संख्या सरफ 22 लाथ की, तो सुना आपने, मोधी जी कहते हैं, पिछले इस साल, डी मोनिटाइजेशन के बाद, 56 लाथ, यानि 56 लाथ, नए टैक्सपेर अड़ हो चुके हैं, तो मैंने सुना, मैंने का, अच्छा चलो, ठीक है, मैं भी चेक करता हूँ, एक बड़ी चेक कर लेते हैं, जो बोलाए कि सच है कि नहीं, उसके बाद मैंने इसे गूगल पे लिखा, तो हैरान हो जाओगे, आप भी देखे कि क्या क्या आया, सबसे पहली चीज, 16 माई का, एक स्टेटमेंट आई, हमारे फाइनांस मिनिस्टर अरुन जेटली जी से, जिनोंने 16 माई 2017, चार माई ने पहले का था, कि डी मोनिटाइजेशन के बाद, 91 लैक नए टैक्सपेर आड हो हैं, मैंने का, ये क्या है बड़ी, पीम मोदी कह रहे हैं, 56 लैक आड हो है आड हैं, फाइनांस मिनिस्टर कहा हैं, 91 लैक अड हो हैं, दिखाता हूं आर्टिकल, यह दिखा हूं, इंडिया जारे 91 लैक टैक्सपेर सिंस्टी मोनिटाइजेशन, अरुन जी एक लीजी, यह है 16 माई का, मैंने का चलो और सर्च करता हूं इस चीज को, फिर और सर्च करा तो पता लगा, उसके बाद, 1st August को, यानी कुछ 16 दिन पहले, चीफ एकनॉमिक एडवाईजर, अर्विन सुब्रोमनियम ने कहा था, 5.4 लैक नए टैक्सपेर आड होएं, डी मोनिटाइजेशन के बाद, और यही नहीं, उसके बाद, यह वाला है, यह 1st August को गवर्मेंट से निकल के आया, 33 लैक नए टैक्सपेर आड होएं, डी मोनिटाइजेशन के बाद, चार अलग-अलग डेटा, सबसे पहले, 16 मही को अरुन जेटली कहते है, 91 लैक टैक्सपेर आड होएं, डी मोनिटाइजेशन के बाद, उसके बाद, गवर्मेंट डेटा, 1st August को कहते है, 33 लैक नए टैक्सपेर आड होएं, डी मोनिटाइजेशन के बाद, उसके बाद हमारे चीफ एकनोमिक एड्वाइजर, 11 अगस्त को कहते है, 5 लैक नए टैक्सपेर आड होएं, और फिर 15 अगस्त को मोदी जी कहते है, 56 लैक नए टैक्सपेर आड होएं, इन में से कौन सही है कोई तो जूट बोल रहा है इनमें से मतलब इस क्या लगा रखा इतना क्यों जूट बोला जाता है देश की जन्ता से फिर मैंने सर्च किया गूगल पर कि क्या PM मोदी ने जूट बोला था तो पता लगा ये कोई इकलौता जूट नहीं था कमसे हम साथ आठ चीजे जो PM मोदी ने अपनी इंडिपेंडेंस डे की स्पीच में बोली थी वो सरासर जूट थी इन्होंने आप आर्टिकल सर्च करोगे तो इतने सारे फैक्ट चेकिंग आर्टिकल सा जाएंगे उनकी स्पीच से कि सोलर इनर्जी के जो डेटा है उन्होंने 21% बढ़ा के बोला है इलेक्ट्रिफिकेशन आफ विलेजेज उन्होंने 5% जादा बढ़ा के बोला है हाईवे कंस्ट्रक्शन उन्हें जादा बढ़ा के बोला है मतलब इतना फेकने की क्या जरूवत है यार जो डेटा मिला है उसे दिखा दो देश की जनता को इतना क्यों जूट बोल रहे हो हमसे ये सब करने की जरूवत क्या है उपर से एक त्रीपुरा के सीएम उनको स्पीच देनी थी इंडिपेंडेंस डे के दिन उन्होंने अपनी स्पीच दी तो दूरदर्शन और All India Radio ने उनकी स्पीच ब्लैक आउट कर दी दिखा ही नहीं उनकी स्पीच क्यों? क्योंकि उन्होंने स्पीच में unemployment जैसे words का इस्तिमाल कर लिया था lynching जैसे words का इस्तिमाल कर लिया था तो जो सच बोल रहा है तुम उसकी स्पीच दिखाऊ ही ना और PM Modi ji हमारे से इतने सारे जूट बोले जा रहे हैं उनकी स्पीच सब चैन्स पे दिखाई जा रही है यह बहुत ही गलत चीज़ है और यह बहुत ही disappointing चीज़ है कि PM Modi जूट बोल रहे हैं वो भी Independence Day के दिन Red Fort पे खड़े हो के देश की जनता से यह वीडियो शेयर कीजे दोस्तो ताकि Modi ji तक यह वीडियो पहुँचे और उन्हें पता लगे भई जूट बोलने की जरूत नहीं है ऐसे हम सब Real Data पे मान जाएंगे Achievement है तो वह Achievement ही रहेगी इतना फेकने की जरूत नहीं है ठीक है धन्यवाद